Hello everyone, welcome back to my channel. So this video is about how to style your scarf in three cute ways. या आप विलेंट स्काफ को भी स्टाइल कर सकते हो. और नॉर्मल स्काफ को भी विलेंट आज करेंगे हम लोग जादे यूज़ करें, बट मैंने नॉर्मल से दिखाया है. आप देख लो, ओके. इसे सबसे पहले आपको अपने स्काफ को डबल फोल्ट करना है, उसके बाद आप अपने नेककिया राउंट पर ले लो. फिर एक साइड आपको थोड़े से कम पार्ट रखना है और एक साइड का थोड़े से जादा. जिदर आपको बोग बनाना है आप उधर के side का part थोड़ा सा कम रखो, okay? इसको properly ऐसे करके फिर आपको एक fold करना है, then second fold, मुझे ये side थोड़ा कम लग रहा था, इसलिए मैंने और ले लिया, second fold, आप एक और fold बना सकते हो, अगर आपका scarf थोड़ा बड़ा है, but मेरे scarf के length के इसाप से इतने folds चाही थे, और फिर उसके mid में आपको एक hair tie लगाने है, य अज़स्ट कर लेना है बो को, then उसके बाद ये जो second वाला पार्ट है, second वाला जो उमने strand लिया है, okay, फिर आपकी जो बो है, पहले इसको अपने दूसरी वाली side पर adjust कर लो, आपको exactly वो बो कहां पर चाहिए, okay, then फिर ये जो strand है ना, उसके around बस आप एक बार ही घुमा जो, and that is it, your first way is ready, looks very cute, long jackets पे, या फिर आपने सिर्फ एक प्रॉपर टर्टलनेक डाल रिख है, plain सा, आप एलिवेट करने के लिए ये डाल सकते हो, बहुत क्यूट लगता है, लगता ही नहीं के अपने normal scarf से बनाया है, and winters में तो आप scarf से millions way में कर सकते हो, styling, okay, for the second way, आप वो जो long वाला पार्ट था, उसको हटा सकते हो, and ये सिर्फ एक बहुत क्यूट सा बो आप धर रग सकते हो, for the third way, ये जो बो है, इसको हम लोग सेंटर में लेकर आएंगे, उसके बाद ये जो नीचे वाले strand हमने लीव किया हुआ था, उसको लेके पीछे एक नॉट बनाएंगे, it looks very classy, बहुत क्यूट लगता है, और formals पे तो बहुत ही जादा क्यूट लगता है, so for a formal way, मैं इसको अपने buttons, sweater के close कर लूँगे, and tada, this is the last way, and very cool way, hope you like it, please do share, subscribe, and like this video, subscribe to my channel, thank you for watching, now please, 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 please share करना,